मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि बिहार में सुशासन है और सुशासन का बलात्कार कैसे हो सकता है, ये सहरसा की घटना उदाहरण है और ये बलात्कार करने वाला कोई और नहीं है, ये सुशासन का बलात्कार करने वाला वही जेडीयू के नेता हैं। और कब मुख्यमंत्री जी ऐसे लोगों पर स्पीडी ट्रायल चला करके उसको सजा कराने का काम करेंगे, मैं ये पूछना। कि लड़की के साथ गैंग रेप किया गया और ये सभी करने वाले आरजेडी से जुड़े हुए लोग हैं। बिहार में महाजंगल राज आ गया है और बिहार अपराधियों के सामने मुख्यमंत्री घुटना टेक दिया है।
बिहार के सहरसा से एक घटना निकलकर सामने आती है, जहां वाहन चेकिंग के दौरान एक दरोगा पर पेट्रोल डालकर जलाने की कोशिश की जाती है। हमारे साथ अभी उसी क्षेत्र से आने वाले BJP विधायक Neeraj Kumar Bablu हैं। नीरज जी, किस रूप में देखते हैं इस पूरी घटना को?
देखिए, जो सहरसा की घटना है, हम समझते हैं शर्म को भी शर्मसार करने वाली घटना है और मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि बिहार में सुशासन है और सुशासन का बलात्कार कैसे हो सकता है, ये सहरसा की घटना उदाहरण है और ये बलात्कार करने वाला कोई और नहीं है, ये सुशासन का बलात्कार करने वाला वही जेडीयू के नेता हैं जो बिहार में सहरसा में बैठ करके थाने में बैठ के दलाली करते। पिछले दस वर्ष ये थाना का दलाल हुआ करता था, दिन भर थाना में रहता था। लोग कहते हैं कि सांप को कितना भी दूध पिलाओगे पलट के काटेगा ही काटेगा, और वही चीज़ सहरसा में हुआ है पुलिस के साथ। वो पुलिस का एजेंट था और जब पुलिस किसी छापेमारी में सहरसा बस्ती गई और इनके इर्द गिर्द गई तो इनको बेचैनी छूटने लगा और ये सभी पुलिसकर्मी को पेट्रोल पंप के पास घेर करके बजाबता पेट्रोल छींट दिया। महिला पुलिसकर्मी के शरीर पर पेट्रोल छींट करके माचिस खोज रहा था, शराब के नशे में धुत होकर के खोज रहा है कि दरोगा कहाँ है और इन लोगों को आग लगा के जला के मार दो। तो इतना मन किसने बढ़ाया? सहरसा पुलिस और ये सुशासन कहने वाली सरकार जो है ऐसे आपराधिक तत्वों का मन बढ़ाने का काम किया, जिसका नतीजा सहरसा पुलिस को भोगना पड़ेगा। मैं मुख्यमंत्री से पूछना चाहता हूं कि आप कहते हैं कि सुशासन है और यहाँ हम न किसी को फंसाते हैं न किसी को बचाते हैं, लेकिन आप ही का स्थानीय सांसद उसको लगातार बचाने का प्रयास किया गया, उनके ऊपर दो दर्जन से ऊपर मुकदमा है और दो दर्जन से ऊपर मुकदमा होने के बावजूद वो थाना में कैसे बैठता था? सवाल ये बड़ा सवाल है कि थाना में कैसे बैठता था। मैक्सिमम केस को उसका थाना के द्वारा फाइनल किया गया। जब अब आकर के पुलिस के सर पे पड़ा है तो पुलिस कार्रवाई की है, उसको पकड़ के जेल भेजी है और कई कई लोग उसमें इन्वॉल्व हैं, उसकी पत्नी भी है। मैं पूछना चाहता हूं कि सबों की गिरफ्तारी कब होगी और कब मुख्यमंत्री जी ऐसे लोगों पर स्पीडी ट्रायल चला करके उसको सजा कराने का काम करेंगे, मैं ये पूछना चाहता हूं।
BJP लगातार बिहार सरकार की विधि व्यवस्था पर सवाल खड़ा करती है। जिस तरह देखा गया नियुक्ति पत्र जो बांटा गया शिक्षकों को, उस पर भी आप लोगों ने सवाल खड़ा किया, चाहे लॉ एंड ऑर्डर पर लगातार सवाल खड़ा करते रहे हैं, तो आने वाले शीतकालीन सत्र में आप लोगों का क्या रवैया रहेगा?
देखिए, सरकार के अंदर कहती है सुशासन की सरकार है और पूरा राज अस्त व्यस्त है, कोई ऐसा दिन नहीं है जिस दिन हत्याएं नहीं होती है, लूट नहीं हो रहा है, बलात्कार नहीं हो रहा है, गैंग रेप नहीं हो रहा है। अभी तीन दिन चार दिन नहीं हुआ है, एक हमारे ही विधानसभा में भीमनगर में एक गुंगी लड़की के साथ, नाबालिग लड़की के साथ गैंग रेप किया गया। उससे एक हफ्ता पहले मधेपुरा के मुरलीगंज में पासवान समाज की लड़की के साथ गैंग रेप किया गया और ये सभी करने वाले आरजेडी से जुड़े हुए लोग हैं। बिहार में महाजंगल राज आ गया है और बिहार अपराधियों के सामने मुख्यमंत्री घुटना टेक दिया है। अपराधी सरकार चला रही है, दारू माफिया सरकार चला रही है, बालू माफिया सरकार चला रही है, पूरे राज्य की यही स्थिति है। और कहते हैं नौकरी के बाद आप उसी टीचर को आप नौकरी दे रहे हैं, एग्जाम लेकर के पुनः आप कैसे सवाल कह रहे हैं कि हम इतने लोगों को नौकरी दे रहे हैं, आप 12% बाहर से बुला लिए हैं लोगों को, क्या मतलब? क्या बिहार में बेरोजगारी खत्म हो गई? बिहार के सभी बेरोजगार को नौकरी मिल गया? बिहार के बेरोजगार दूसरे स्टेट जाते हैं, धक्के खाते हैं, गालियां सुनते हैं, मजदूर का काम करते हैं, किसी प्राइवेट कंपनी में जाके किसी तरह अपना पेट पालने का काम करते हैं। जब नौकरी देने की बारी आती है तब दूसरे राज्य से लड़के बुलाते हैं। क्या मतलब? आपको ऐसा ही करना है तो पहले बिहार के बेरोजगार को खत्म करिए, सभी बेरोजगार को नौकरी दे दीजिए। उसके बाद अगर आपको नौकरी बचता है तो आप बांग्लादेश से, नेपाल से, पाकिस्तान से बुला के नौकरी दीजिए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन कंप्लीट बिहार के बेरोजगार को काम दीजिए, नौकरी दीजिए, उसके बाद जो करना करिए, हमें कोई आपत्ति नहीं।
जब से आप लोग विपक्ष में गए हैं उसके बाद दो बार विधानमंडल का सत्र बुलाया गया है, लेकिन आप लोग सरकार के सामने आईना नहीं दिखा पाए हैं। इस बार शीतकालीन सत्र में क्या कुछ रवैया अपनाइएगा?
देखिए, सरकार को हमेशा जब जब हम लोग विपक्ष में रहते हैं तो सरकार को आईना दिखाने का काम करते हैं। जो राज्य की स्थिति है, जो राज्य के हालात हैं, वो निश्चित रूप से दिखाने का काम करते हैं। और अगले सत्र में भी जो भी बिहार में घटनाएं घटी है उसके बारे में विधानसभा के माध्यम से बिहार के जनता को बताने का काम किया जाएगा कि कितनी घटनाएं घटी है, कितने मर्डर हुए, कितने बलात्कार हुए, कितने गैंग रेप हुए, कितने जगह पुलिसकर्मी की हत्या हुई और कितने पुलिसकर्मियों को पीटा गया, खदेड़ा गया। ये तमाम चीज़ें विधानसभा में गूंजेगी और बिहार देखेगा, देश देखेगा।
जी तो निश्चित तौर पर BJP विधायक Neeraj Kumar Bablu ने साफ तौर पे कहा है कि जो भी घटना सहरसा में घटी है वो काफ़ी निंदनीय है और उन्होंने साफ तौर पे आरोप लगाया है कि इसके आरोपी जदयू के नेता हैं, बिहार सरकार है। उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि शीतकालीन सत्र में यह आवाज़ जरूर उठेगा और हम लोग इस आवाज़ को उठाएंगे। विश्वजीत आनंद, फर्स्ट बिहार, पटना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.